आप सभी का एक बार फिर्ट से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चेनल दिपेजगूर में यहाँ पर मैं आपको दोस्तों जनसेवा मित्र से रेलेकेट डो टापिक के बारे में बहुत महत्पुन जानकरी देने वाला हूं जैसे कि आप सभी को पता है कि जनसेवा मित्र की फाइनल मेरिट लिस्ट आ चुकी है और कि आधार पर आईए उसका भी हमने वीडियो यहाँ पर आपको प्रोवाइट किया है आप जाकर देख लिजे अगर नहीं देखा है तो आज में आपको जानकरी देने वाल हूं कि जनसेवा मित्र में इंटर्व आपको यहां पर उन्होंने बताया है ठीक तो चलिया हम चलते हैं बेप साइट क्यों compare लेग कि गूगल पर आपको सर्च करना है MP service यहां पर आप जैसे जाएंगे यहां पर आपको एक result का option देखने को मिल रहा होगा अगर यह नहीं दिख रहा है तो आप portal open कीजिए MP service की official website पर आप जैसे एंटर होंगे यहां पर आपको कुछ दिर wait कर लेना है और फिर आपको सामने कुछ इस प्रकार का एक इंटरफिस तो होने लेगा यहाँ पर आपको सबसे उपर आप देख सकते हैं कि result ka options हो रहा होगा और फिपकर कर्देना है इंटर्फिस सो होने लगेगा चीफ मिनिस्टर यूथ इंटर्न प्रोग्राम बेश्टू यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं इनटर्वियो किस प्रकार से इंटर्वियो में सिर्फ 15 केंडिटेट को छटे जाएंगे और यहां पर checklist for the document very biggest है, वीडियो को end तक देखिएगा, यह नहीं कि आपने आपको पता चलगा है कि कहां से डाउन्लोड करना है तो हम डाउन्लोड करकर check कर सकते हैं, वीडियो को end तक देखिएगा, पहले हम देख लेते हैं, यहां पर हमने जैसे ही PDF पर open किया, हमारी PDF यहां US nyt पर फेसे यहां पर गिंती शूर होगी, तो यहां पर इसना तक आगर आपके 50% से लेकर 69% हैं तो आपको 24% मिलेंगे, और 8 से लेकर 69% नहीं सट्र फोटीं कि मिलेंगे, ऐसी 30 के ओपर हैं, तो आपको 80% कि इजा धका है, तो आपको 80% के आपको 80% के नम्मर दिये जाएं तुर्षाफ पार्प्त यहां पर 50-90, 50-60, 50-90, 70-80, अपर वाले को 100 अंकक दी जाएंगगे प्राप्त अंक का ती प्रतिसफ अंतिम सूची है, थी किया जाएगा जो भी आंक आपको यहां पर प्राप्त होंगे उसका आपको 30% यहां पर आपको दिया जागा साक्षात करें तो प्रत्य पद के लिए तीन आविदकों के आपनतित किया जागा मतलब एक पद के लिए तीन लोगों को चूना जागा एक पधी के लिए तीन लोगों को चुना जागा, जिसमें एक को सिलेक्ट के जागा, मतलब 15 पधी के लिए, टोटल उलिए 15 लोगों को यहाँ पर सिलेक्ट CIRC, कि आयसा अच्छात करें तो इस नौ तक्तर हैं पोस्ट ग्रेजुशन डिप्लोमा इस नौ तक्तर के आंग पर प्रात्मेक तर जेंगे ठीक है ये पीडियेप आप खुछ सभी समझ सकते हैं मेन पीडियेप बात करेंगे इस पर जैसी आप इंटर्विव के लिए जाएंगे तो यहां पर आपको कौन को से डाकुमेंट लेकर जाना है यह बहुत ही इंपोटेंट हो इसे आप ज़रूर एक बार देख लिस देगा कि आधारकाट, पेंकाट, ड्राइविंग लासें, बोटर आइटी, ओरिजिनल और फोटोकापी लेकर जाना है यहां तो आधारकाट या पेंकाट या ड्राइविंग लासें से बोटर आडी, इसमें से एक कोई चीज भी लेकर जाना है तो आधारकाट सबसे बेश्ट रहे रहेगा दस भी बारवी की मार्क सीट लेकर जाना आपको ओरिजनल फ्लस फोटोकापी graduation degree and marksit अगर आपके पास है तो original वाली लेकर जाना है और वो भी final की लेकर जाना है ठीक है final की marksit लेकर जाना post-gradual अगर आपके पास है तो आपको लेकर जाना है final की original plus photocopy अगर आपके पास PG Diploma भी है तो आप Original Plus Photography लेकर जा सकते हैं और Domitical Certificate अगर आपके पास वो तो सभी पास रहता था ठी कि Domitical Certificate सभी पास रहता तो Original Plus Photography आपको लेकर जाना है मतलब यहाँ पर टोटल 11 डाकुमेंट है तो सभी कि अगर आपके पास जो जो उपलब्द हैं वो आपको सभी को Original Plus Photography लेकर जाना है दो पासपोट साज फोटो आपको लेकर जाना है जिसमें नाम आपका लिखा होना चाहिए ब्लू से ठीक है ब्लू कलर से आपका नाम लिखा होना चाहिए फोटो में ठीक है और पासपोट आपको जो बेंक अकाउंट की पासपोट की आपको Original Plus Photography लेकर जाना है और अगर आपके पास NSS या NC से का Certificate हो तो भी लेकर जाना है ठीक है दोस्तों ये वीडियो अधिक साधिक से हैन कीजिए इनका नाम मत मेरी की परिश्टी में आया है आयु में फ Alsophone 95 . सब्सक्राइब कर्कोटारी से इंटर्वी स्टारथ है आज बहुत से लोगों पास यहां पर कॉल आ चुका है तो आप बेट करिए बस कॉल करिये यसा नहीं कि आप को शमाश्चा आप को होने वाली है इसलिए थोरा आप समल कर रही हैगा जैसे कोई भी फोई मिसमत करिये सब्सक्राइब को अटेंड करिये तो दोस्ते ऐसी मिलेंगे नए अपडेट नहीं जानकर रहें नए इंफ्रमेशन के साथ वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज आप सभी से रिक्वेश्टे वीडियो को लाइक कर दीजे चेनल पर नहीं है तो चेनल को सब्सक्राइब कर दीजे ताकि आपको आने वाली नोट्योपेशन जो आपको वीडियो में जानकरी दे आपको मिल सेके धन्यवाद है